ओम श्री गुरुवे नमः। श्री गुरु चरित्र अध्याय 5। नामधारक शर्मा ने सिद्ध मुनि से कहा, हे सिद्ध योगेश्वर, आपने मुझे बताया कि कलयुग में दत्तात्रेय भगवान दो बार अवतरित हुए थे। कृपया आप मुझे विस्तार से उनके विषय में बताएं। सिद्ध मुनि नामधारक की नम्रता एवं श्रद्धा पर प्रसन्न हुए और कहने लगे, यह अच्छा है कि तुमने मुझसे इस विषय में प्रश्न किया, क्योंकि इन कथाओं का वर्णन करने वाला भी उतना ही शुद्ध होता है जितना कि उनका श्रोता। इसीलिए ध्यानपूर्वक इन्हें सुनो। ईश्वर सदैवी अधर्म को रोकने और धर्मपरायणता की शक्तियों को मनुष्य में मजबूत करने के लिए समय समय पर भूमि पर अवतरित होते रहे हैं। इसी कार्य हेतु इस कलयुग में सर्वप्रथम वे श्रीपाद श्रीवल्लभ के रूप में अवतरित हुए। यहाँ से पूर्व दिशा की ओर पीठापुर नामक एक गांव है। वहाँ पर आप स्तंभ शाखा के उत्तम कुल का एक ब्राह्मण था। उसका नाम अपाला राजू और उसकी पत्नी का नाम सुमति था। उन्हें कई संतानें पैदा हुईं, परंतु उनमें से केवल दो ही पुत्र जीवित रह पाए। दुर्भाग्यवश उनमें से एक अंधा और दूसरा लंगड़ा था। रूढ़िवादी हिंदू होने के नाते उनकी ऐसी मान्यता थी कि जब तक उन्हें ऐसा पुत्र प्राप्त नहीं हो जाता जो कुशलतापूर्वक अपनी धार्मिक रीतियों और कर्तव्यों का धर्मपरायणता से पालन कर सके, तब तक उनकी आत्मा स्वर्ग के द्वार में प्रवेश नहीं कर सकती। इसी कामना से वह श्री दत्तात्रेय भगवान की आराधना करते थे। हर साधु, भिक्षुक एवं अतिथि को भगवान दत्तात्रेय का रूप मानकर उन्हें सदैवी श्रद्धापूर्वक भोजन परोसा करते थे। एक दिन ब्राह्मण के घर में श्राद्ध था और उसने भोजन के लिए बहुत से ब्राह्मणों को अपने घर निमंत्रित किया हुआ था। परंपरा अनुसार ब्राह्मणों के भोजन से पहले किसी का भी भोजन करना उचित नहीं है। अभी ब्राह्मण भोजन भी नहीं कर पाए थे कि श्री दत्तात्रेय एक भिक्षुक के रूप में हाथ में कमंडल और दंड लिए अपाला राजू के घर भिक्षा के लिए पधारे। उस भिक्षुक को भगवान दत्तात्रेय का रूप समझकर पूर्ण विश्वास के साथ ब्राह्मण भोजन का भी कोई विचार ना करते हुए सुमति ने भगवान दत्तात्रेय को भिक्षा दी। उसकी अटूट श्रद्धा पर प्रसन्न होकर अपने त्रिमूर्ति रूप में भगवान दत्तात्रेय प्रकट हुए और उसे अपना स्वरूप दिखाया। जिस दिव्य रूप का सुमति ने दर्शन किया था वह ऐसा था जिसे ना तो सहस्त्र आंखें समझा सकती हैं और ना ही जिसका वर्णन सहस्त्र जबानों से किया जा सकता है। अपने छह दैविक हाथों में वह शंख, चक्र, त्रिशूल, डमरू, कमंडल और जयमाला धारण किए हुए थे। उनके गौरवपूर्ण रूप के तीन सिर थे। बाघ चर्म धारण किए हुए थे। विभूति में लिपटा हुआ उनका शरीर ऐसे प्रतीत होता था जैसे कि चांदनी में चांदी का पहाड़ हो। उनकी जटाएं अपने भक्तों को तात्विक संसार के कीचड़ से बाहर निकालने के लिए रस्सियों की भांति लटक रही थीं। उस भाग्यशालिनी गृहिणी ने भगवान दत्तात्रेय के गौरवपूर्ण दैविक रूप को अपने हृदय में समेट लिया और उसे ऐसा आभास हुआ कि जैसे कि उसे इस दर्शन से जीवन के सर्वोच्च लक्ष्य की प्राप्ति हो गई है। भगवान भगवान ने कहा, माँ, मैं तुम्हारी श्रद्धा से अति प्रसन्न हूँ। तुमने ब्राह्मणों को भोजन कराने से पहले ही मुझे भोजन इस विश्वास से दिया कि तुमसे सन्यासी के रूप में ईश्वर भिक्षा मांग रहे हैं। अब तुम मुझसे कोई भी वर मांगो, मैं तुम्हारी इच्छा अवश्य ही पूर्ण कर दूंगा। भगवान के मधुर वचन सुमति के रोम रोम में समा गए। पहले उनके दर्शन से उसकी आंखें तृप्त हुई थी, अब उसकी वाणी से उनके कान एवं श्रवण शक्ति पावन हो गई।
सुमति ने कहा, प्रभु, आपके दर्शन तो बड़े बड़े योगियों को भी दुर्लभ हैं, परंतु मुझ जैसी गृहिणी पर आपने कृपा की और अपनी खुशी से दर्शन दिए और आज श्राद्ध के दिन हमारे घर में भोजन ग्रहण किया, जिससे हमारे समस्त पूर्वजों की आत्माओं को आपका आशीर्वाद मिला। आप वास्तव में भक्त वत्सल हैं और उनके आधार हैं। मैं आपसे क्या मांगूं? आपने मुझे माता कहकर संबोधित किया है, इसीलिए आप इसी वचन को सत्य कीजिए, अर्थात अपने जैसा महान पुत्र प्रदान कीजिए। आप ही की तरह देवता समान जगत वंदय पुत्र हो। उसके शब्द सुनकर भगवान ने सोचा कि यह मुझसे वो ही वर मांग रही है जो प्राचीन काल में माता अनुसुईया ने मांगा था। तब भगवान ने कहा, तुम्हें मुझ जैसा महान पुत्र प्राप्त होगा जो तेरे वंश का उद्धार करेगा एवं कलयुग में अत्यंत प्रसिद्ध होगा। परंतु तुम इस बात का ध्यान रखना कि तुम्हें उसके कहने के अनुसार चलना पड़ेगा। तुम अपने पुत्र मोह में यह बात मत भूल जाना कि वह सदा के लिए तुम्हारे पास नहीं रहेगा। इतना कहकर भगवान दत्तात्रेय अंतर्ध्यान हो गए। अपने दैविक अनुभव में खोई हुई सुमति ने अपने पति से यह सारा वृत्तांत सुनाते हुए कहा, स्वामी, मैंने दैविक नियम का उल्लंघन किया है। ब्राह्मण अतिथियों के भोजन से पूर्व ही द्वार पर आए भिक्षु के रूप में भगवान दत्तात्रेय को इस विश्वास से भोजन कराया कि वे ही ईश्वर हैं, जिन्हें हम अपने घर में धार्मिक अनुष्ठानों से प्रसन्न करते हैं। राजू अपनी पत्नी की बात सुनकर अति प्रसन्न हुआ और कहने लगा, हे मेरी सद्गुणशालिनी पतिव्रता, हम इस समय ब्राह्मणों को भोजन पितरों के नाम पर खिलाते हैं और यह श्राद्ध कर्म भगवान विष्णु को समर्पित करते हैं। यदि वो ही विष्णु भगवान ने आज के दिन स्वयं हमारे घर पधार कर हमसे भिक्षा ली है तो इससे हमारे समस्त पितृगण कृतार्थ हुए हैं और यह सब तुम्हारी अटूट श्रद्धा के कारण ही संभव हो सका है। इसीलिए कहा जाता है कि मध्याह्न समय में श्री दत्तात्रेय ही भिक्षा के लिए द्वार पर आते हैं, उन्हें कभी इनकार नहीं करना चाहिए। यदि हम उन्हें इनकार करते हैं तो भगवान हमसे रूठ जाते हैं। भगवान महाविष्णु प्रत्यक्ष दत्तात्रेय भगवान ही हैं। फिर सुमति ने भगवान के दिव्य रूप के दर्शन और एक महान पुत्र के वर की बात और उससे संबंधित चेतावनी की बात अपने पति को बताई। सुमति की बात सुनकर राजू अति प्रसन्न हुआ और उसे बधाई देते हुए कहने लगा, तुमने वास्तव में ही ऐसा वर मांगा है जिससे हमारी वंशावली और संपूर्ण जगत का कल्याण होगा। इसके पश्चात उसने कर्तव्य निष्ठा से धार्मिक अनुष्ठान पूरे किए। कुछ दिनों के पश्चात सुमति गर्भवती हुई। नौ मास पूर्ण होने पर उसे पुत्र की प्राप्ति हुई। उसने अनंत को जन्म दिया। पंडितों और ज्योतिषियों ने सौभाग्यशाली माता पिता से भविष्यवाणी करते हुए कहा कि स्वयं भगवान दत्तात्रेय ने ही उनके पुत्र के रूप में जन्म लिया है। वास्तव में उन्होंने सुमति को दिया हुआ वचन सत्य किया और क्योंकि उनके समान कोई अन्य नहीं, इसलिए उनको स्वयं ही सुमति के पुत्र के रूप में जन्म लेना पड़ा। उस बालक में अद्भुत तेज के अतिरिक्त अन्य सभी दैविक लक्षण भी थे, इसीलिए उसके माता पिता ने अत्यंत प्रसन्नचित्त होकर उसका नाम उसके दैविक रूप के अनुरूप ही श्रीपाद रखा। जैसे जैसे दिन और माह गुजरते गए, बालक श्रीपाद बढ़ते हुए चंद्र के समान और भी अधिक गौरवशाली और तेजस्वी होते होते आठ वर्ष का हो गया।
परंपरा अनुसार बालक का उपनयन संस्कार हुआ। साधारणतः उपनयन संस्कार के पश्चात आठ वर्ष तक किसी गुरु से शिक्षा लेकर वेदों का सही रूप से उच्चारण किया जाता है, परंतु यह बालक उपनयन संस्कार के साथ ही चारों वेद पढ़ने लगा और साथ ही विस्तृत रूप से मीमांसा और तर्कशास्त्र बोलने लगा और अपने शिष्यों को समझाने लगा। यह एक दैविक चमत्कार था। उसे देखकर वह दैविक कथन सत्य ही प्रतीत होता है कि पूर्व जन्मों में पाया हुआ संपूर्ण ज्ञान वर्तमान जन्म में अपने आप ही फूट पड़ता है, जैसे कि खोई हुई स्मृति वापस आ गई हो। इस तरह से दिन बीतने लगे और उसका पिता अपाला राजू उसके विवाह की सोचने लगा। जब श्रीपाद को यह ज्ञात हुआ तो वे कहने लगे, पिताजी आप मेरे लिए वधु खोजने का कष्ट ना करें। संपूर्ण और दिव्य दुल्हन मेरा इंतजार कर रही है। वह योग की कुंजी है, अर्थात वह विरक्ति है। अब मैं अपना सर्वस्व त्याग कर उसे अपनाऊंगा। मेरा नाम श्रीपाद श्रीवल्लभ है, अर्थात श्री की संगिनी श्री लक्ष्मी जी। इसीलिए मुझे पुत्र उत्पन्न किए बिना ही मुक्ति मिल जाएगी। इस बात से पिता को दुख हुआ। अश्रु भरे नेत्रों से उन्होंने अपने पुत्र श्रीपाद से कहा, यदि तुम एक संन्यासी बनकर हमें छोड़ देते हो तो हमारी दशा उसी प्रकार होगी जिस प्रकार मछली को उस मछली की उसको जल से बाहर निकालने पर होती है। यद्यपि तुम ईश्वर के अवतार हो, परंतु तुमने जन्म तो हमारे पुत्र के रूप में ही लिया है। फिर क्या यह तुम्हारे लिए उपयुक्त हुआ कि तुम हमें शोक सागर में लुप्त होने के लिए छोड़ दो? तुम जैसा धर्मपरायणता का रक्षक एक पुत्र के कर्तव्य से कैसे विमुख हो सकता है? फिर वे अपने दोनों पुत्रों की ओर संकेत करते हुए बोले, हम जानते हैं कि तुम्हारे जाने के बाद भी तुम्हारे स्मरण मात्र से ही हमारे जन्म मरण के शाश्वत चक्कर कट जाएंगे, परंतु जब हम अपने अंधे और लंगड़े पुत्रों को देखते हैं तो सांसारिक संबंधों के भंवर में फंस जाते हैं। इस तरह कहते कहते वह दोनों शोकाकुल हो गए। अपने माता पिता की आंखों में अश्रु देखकर श्रीपाद ने अपने भाइयों पर अमृत दृष्टि डाली और उनको स्पर्श किया। उसी समय उन बालकों की दृष्टि आ गई और पैर भी आ गए। वे दोनों बालक वेद शास्त्र का उच्चारण करने लगे। संपूर्ण सृष्टि के मालिक के लिए क्या असंभव है? इस चमत्कार से श्रीपाद के माता पिता के भ्रम का पर्दा, जो कि उनकी समझ के ऊपर पड़ा हुआ था, वह हट गया। उन्हें इस बात का आभास हो गया कि भगवान सर्वव्यापक हैं और उन्हें अपने पुत्र मोह में जकड़कर उन्हें अपनी ही सृष्टि और अन्य प्राणियों से दूर रखना एक महापाप है, क्योंकि संपूर्ण सृष्टि और समस्त प्राणी ईश्वर की संतान है। ऐसा आभास होते ही उनकी माता ने कहा, प्रभु आपकी माया ने मुझे भ्रमित कर दिया था, इसीलिए मैं मोहवश आपको केवल अपने पुत्र के रूप में ही देख रही थी। वास्तव में तो संपूर्ण सृष्टि के अंकुर आप में ही समाविष्ट हैं। आप तो केवल परंपरा रूप से मेरे पुत्र हैं। आप सदा मुझे इस बात का स्मरण कराए रखना, अर्थात मेरी समझ को माया भ्रम से दूर रखना।
भगवान ने फिर उसे अपने वास्तविक दिव्य स्वरूप के दर्शन कराए। वह सुंदर कोमल बालक उसी क्षण करोड़ों सूर्यों के तेज से चमकते हुए असंख्य चंद्रों की शीतलता एवं मधुरपन से झलकने लगा। उसकी आनंदपूर्ण प्रकृति से सृष्टि का प्रत्येक अणु जीव सजीव हो गया। भगवान ने कहा, माँ, तुम सदैव मेरे इसी रूप का ध्यान करो। इस चिंतन से तुम शीघ्र ही भवसागर पार करके मुझ में सदा के लिए समा जाओगी। तुम्हारे ये दोनों पुत्र शीतायुषी होंगे और श्रद्धापूर्वक तुम्हारी सेवा करेंगी। ये कीर्तिमान और वेद शास्त्र संपन्न होंगे। इनके घर में लक्ष्मी का अखंड वास होगा और इनके घर पुत्र, पौत्र तथा श्रीयुक्त होंगे। जैसे ही दोनों भाई भगवान की महिमा का गुणगान करने लगे तो भगवान ने अपने भाइयों से कहा, तुम दोनों पुत्र माता पिता को ईश्वर रूप मानकर उनकी सेवा करते रहो, तुम महाज्ञानी बनोगे। यह लोक में सुख की प्राप्ति होगी और परलोक में भी साध्य होगा। मैं अब संन्यास लूंगा। अपने माता पिता को मान देते हुए उन्होंने तीन बार उनकी परिक्रमा की और अपने समस्त सांसारिक संबंध त्याग कर वहां से निकले और बहुत से तीर्थ स्थान जैसे द्वारका, वृंदावन, मथुरा और बद्रीनाथ के दर्शन करते हुए गोकर्ण में आध्यात्मिक जिज्ञासुओं को दीक्षा देने के लिए पहुंचे। यहाँ पर भगवान शिव महाबलेश्वर लिंगम के रूप में, जिसे गणेश जी ने स्थापित किया था, प्रकट हुए थे। इसी कारण से यह स्थान आदिकाल से असंख्य आध्यात्मिक जिज्ञासुओं का बहुत महत्वपूर्ण तीर्थ स्थल बन गया है। ओम श्री गुरुवे नमः।